नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी, यह ऐसा शब्द है जिसे सीमित करके रखा गया था और सुप्रीम कोर्ट के जज ये मानने के लिए तैयार हो गए हैं कि जहां-जहां उनकी उपस्थिति है उसी को निष्पक्षता और पारदर्शिता का एक मानदंड मान लिया जाए। और इसी बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी चली। चुनाव आयुक्तों और मुख्य chunav aayukt की नियुक्ति को लेकर सवाल चल रहे थे। सरकार ने जो cec act लाया था उसके खिलाफ पिटीशन दायर की गई थी और सुप्रीम कोर्ट के जज इस बात की सुनवाई कर रहे थे कि क्या CJI को उस पैनल का हिस्सा होना चाहिए जिसे नियुक्त करने का अधिकार है मुख्य chunav aayukt को और दो अन्य चुनाव आयुक्तों को। इसी बात पर चल रही थी सुनवाई और सरकार से जवाब मांगा गया था कि क्यों आपने CJI को इस पैनल से बाहर कर दिया जिसमें अपॉइंट करने का अधिकार होता है चुनाव आयुक्तों को और मुख्य chunav aayukt को, उनके सर्विस के कंडीशन को डिफाइन करना होता है। इसलिए इस पैनल से CJI को बाहर करने के पीछे का कारण क्या हो सकता है, और इसलिए एक याचिका दायर की गई थी। याचिका जया ठाकुर ने दायर की थी और उसके बाद एडीआर भी इसमें इन्वॉल्व हो चुका था। जब सरकार ने cec act लाया तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई। याचिका डॉक्टर जया ठाकुर ने दायर की। ये डॉक्टर जया ठाकुर है कौन? ये कांग्रेस की नेता है, पेशे से डॉक्टर है, इनके पति पेशे से वकील हैं वरुण ठाकुर, और ये लोग कांग्रेस के नेता होने के बावजूद अपने आप को सामाजिक कार्यकर्ता कहते हैं। इन मुद्दों पर सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं दायर कर करके ये लोग इस सरकार को बदनाम करने की कोशिश करते रहते हैं। ये जया ठाकुर ही वो है जिसने एक पिटीशन इलेक्टोरल बॉन्ड पर भी दायर किया था, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने अभी-अभी फैसला सुनाया है। और chunav aayukt और चुनाव मुख्य chunav aayukt की नियुक्ति को लेकर भी इन्होंने सवाल उठाया था कि सरकार ने आखिरकार ऐसा क्यों किया, इससे निष्पक्षता प्रभावित होगी, क्योंकि पैनल में CJI की उपस्थिति है वो पारदर्शिता और निष्पक्षता की गारंटी है। और उसके बाद जब इस मामले की सुनवाई हुई तो फिर सरकार को एक नोटिस भेजा गया और नोटिस में यह कहा गया कि आप इसमें कारण बताइए कि आपने इस पैनल से CJI को क्यों निकाला, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को बाहर क्यों किया, और यह सुनवाई चलती रही। लेकिन इस बीच एक और घटना घट गई और एक chunav aayukt ने रिजाइन दे दिया। अरुण गोयल ने अचानक से विस्फोट किया और चुनाव की घोषणा से कुछ दिन पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया। यह भी एक बड़ी साजिश थी सरकार को बदनाम करने के लिए कि देखिए, एक chunav aayukt पहले ही जा चुके हैं, रिटायर हो चुके हैं, एक chunav aayukt ने इस्तीफा दे दिया, अब केवल मुख्य chunav aayukt अकेले हैं और इन आनन फानन में सरकार को जो फैसला लेना पड़ेगा उसमें चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति करनी पड़ेगी और इसी बीच 14 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में इस पर सुनवाई भी होनी है। लेकिन ये सारे के सारे सरकार के एक जवाब से, पीएम मोदी ने ऐसा तगड़ा जवाब दिया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिससे घबराहट हो गई है सुप्रीम कोर्ट के जजों के बीच और आखिरकार इन लोगों ने स्टे लगाने से इनकार कर दिया कि दो चुनाव आयुक्तों की जो नियुक्ति हुई है उस पर स्टे नहीं लगेगा, वो अभी काम करते रहेंगे, लेकिन इसकी सुनवाई भी जारी रहेगी कि CJI को पैनल से बाहर क्यों किया गया। लेकिन हुआ क्या, आखिरकार सरकार ने ऐसा क्या कहा कि इन लोगों की सुप्रीम कोर्ट के अंदर हेकड़ी निकल गई पिटीशन देने वालों की, और सुप्रीम कोर्ट के जजों को भी ये सोचने को मजबूर होना पड़ा कि क्या जुडिशियल सिस्टम के किसी भी हिस्से को, यानी कि कोई भी जज को किसी पैनल में रखा जाए तभी निष्पक्षता की गारंटी होगी, क्योंकि ये सवाल तो सुप्रीम कोर्ट के जजों ने पूछा था। ये दो जजों की बेंच इसकी सुनवाई कर रही थी, इसमें justic sanjeev khanna है और जस्टिस दीपांकर दत्त है। इन दोनों ने सरकार को नोटिस भेजा था, यानी कि शेर के जबड़े में हाथ डाला था। सुप्रीम कोर्ट के कई फैसलों से सरकार ऐसे ही त्रस्त है और इस बीच जब सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस भेजा, सरकार से जवाब तलब किया, तो वहां से एक जवाब आया और उसमें एक-एक पहलुओं की जानकारी दी गई। उसमें कहा गया कि आपने जो इंटरिम ऑर्डर दिया था 2 मार्च 2023 की बात ये लोग कर रहे थे, अनूप वर्णवाल वर्सेस इंडिया के खिलाफ जो सुनवाई हुई थी, उस सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि chunav aayukt और मुख्य chunav aayukt ये जो नियुक्त किए जाएंगे उसके पैनल में 3 लोग रहेंगे, उसमें से एक प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, दूसरे CJI रहेंगे या CJI के द्वारा नियुक्त किए गए कोई दूसरे जज रहेंगे और तीसरा लीडर ऑफ ऑपोजिशन रहेगा। लेकिन अगर नेता प्रतिपक्ष किसी को घोषित नहीं किया जाए, यानी कि संसद में लोकसभा के अंदर 10% किसी को सीट नहीं है, तो सबसे बड़ी पार्टी जो लोकसभा के अंदर विपक्ष में बैठी है उसके नेता को इसमें शामिल किया जाएगा। 3 मेंबर उसमें था, और इसलिए ये इंट्रीम ऑर्डर जो दिया गया था, क्योंकि पार्लियामेंट से, संसद से कोई नियम कानून पास नहीं कराए गए थे, और जब उसमें CJI को इंटर करवाया गया तो उसके बाद सरकार ने एक कानून पारित किया और उसमें CJI को इस पैनल से बाहर निकाल दिया और उस कानून में रखा गया कि चुनाव आयुक्तों और मुख्य chunav aayukt की नियुक्ति, उनके सर्विस के कंडीशन इत्यादि कामों के लिए तीन लोगों की कमेटी बनेगी, पैनल बनेगी, लेकिन उसमें प्रधानमंत्री होंगे, दूसरे कोई एक कैबिनेट मंत्री होंगे और तीसरा जो नेता प्रतिपक्ष होगा या फिर जो सबसे बड़ी पार्टी लोकसभा में विपक्ष में बैठी है उसके नेता होंगे। और यही पैनल चुनाव आयुक्तों की भी नियुक्ति करेगा, मुख्य chunav aayukt की भी नियुक्ति करेगा। और इसलिए यह प्रक्रिया चलने लगी और फिर इसमें Supreme Court के अंदर याचिकाएं दायर की जाने लगी। उसमें जया ठाकुर ने चैलेंज किया। उसके बाद एडीआर यानी कि एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म, जिसने चुनावी बॉन्ड को लेकर भी याचिका दायर की, ये भी Supreme Court में पहुंच गए और वकील वही prashant bhushan एडीआर के तरफ से Supreme Court में बार-बार पेश होते हैं, चाहे electoralbonds के मसले पर हो या फिर cec act के मसले पर हो। और इन लोगों ने याचिका में कहा कि मुख्य न्यायाधीश जो हैं CJI, उनको पैनल से बाहर करके ये चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति अपनी मनमर्जी से कर सकते हैं, क्योंकि दो कैबिनेट मिनिस्टर इसमें होंगे, यानी कि एक प्राइम मिनिस्टर होंगे, एक दूसरा कोई कैबिनेट मिनिस्टर होगा और तीसरा लीडर ऑफ अपोजिशन होगा। ऐसे में दो लोगों की सहमति के बाद तीसरे के विरोध का कोई मतलब ही नहीं होगा। लेकिन मतलब किस तरह का होगा वो तो आगे बात की जाएगी, लेकिन इसी मसले पर Supreme Court में सुनवाई हुई और सरकार से जो जवाब मांगा गया था उसमें सरकार ने साफ तौर पर कहा कि आप ये कैसे तय कर सकते हैं कि जहां Supreme Court या हाई कोर्ट, यानी कि किसी जज को अगर किसी पैनल में नहीं रखा गया तो उससे निष्पक्षता प्रभावित होगी। हमने जो संसद के अंदर कानून पास किया है उसमें पूरे नियम कानूनों का पालन किया गया है, इसमें कोई ऐसी व्यवस्था नहीं की गई जिससे आप ये सवाल उठा सकते हैं कि मुख्य chunav aayukt या चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति गलत तरीके से की गई है। इसमें हमने तीन लोगों को रखा जो पहले भी थे, सत्तर सालों से ऐसे ही नियुक्तियां चल रही है, अभी तक सवाल नहीं उठाया गया। आजकल सवाल क्यों उठाया जा रहा है? क्या जज साहब अगर पैनल में नहीं होंगे तो वो निष्पक्ष नहीं माना जाएगा? ये तो पूरे संसद और सरकार के ऊपर सवाल है। उस जवाब में यह भी कहा गया कि हमने जो नियुक्तियां की है उसके ऊपर अगर सवाल उठाना है तो कोई ऐसे फैक्ट लाइए जिसमें चुनाव आयोग के पिछले कामों को ये बताया गया हो कि चुनाव आयोग ने सरकार के पक्ष में ये फैसला लिया जो कि नियम कानूनों से के खिलाफ है, क्योंकि हमने तो रिटायर्ड आईएएस अधिकारियों को ही नियुक्त किया है और अब तक सारे के सारे आईएएस अधिकारी ही chunav aayukt और मुख्य chunav aayukt बनते रहे और आज भी वही हो रहा है। क्या किसी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के ऊपर आप ये सवाल उठा सकते हैं कि वो किसी पार्टी विशेष के लिए काम कर रही है, किसी सरकार के लिए काम कर रही है? ये अगर सवाल उठाना शुरू कर देंगे तो पूरे लॉबी जो आईएएस, आईपीएस है, आईएफएस है, इन सबके ऊपर सवाल उठना शुरू हो जाएगा और फिर ये सवाल तो जुडिशियल सिस्टम पर भी उठेगा। क्यों नहीं उठेगा? क्योंकि यहां तो कोलेजियम से जजों की नियुक्ति होती है और जो जज कोलेजियम में बैठे होते हैं, पांच वरिष्ठ जजों का कोलेजियम बनता है और वो किसी दूसरे वकील या जज को वहां पर नियुक्ति के लिए रिकमेंडेशन करते हैं, फिर सरकार उसे नियुक्त करती है। तो ऐसे में कोलेजियम के जो पांच जज हैं और बिना किसी बाहरी इंटरफेरेंस के वही जज नियुक्त करते हैं, तो फिर इसमें भी पार्शियलिटी देखी जा सकती है। कैसे कह सकते हैं कि कोई जज ही निष्पक्ष हो सकता है, सरकार का कोई मंत्री निष्पक्ष नहीं हो सकता, कोई अधिकारी निष्पक्ष नहीं हो सकता, कोई राजनेता निष्पक्ष नहीं हो सकता। ये निष्पक्षता जैसे शब्द केवल जुडिशियल सिस्टम के लिए नहीं बना है, ये सबके ऊपर विश्वास करना पड़ेगा। ये लोकतंत्र है। लोकतंत्र में अगर लोगों ने विश्वास करके चुन के किसी प्रतिनिधि को भेजा है और उन सारे लोगों ने मिलकर प्रधानमंत्री चुना है, प्रधानमंत्री ने मिनिस्टर चुना है, तो ये जो पूरा का पूरा क्रम है इस पर लोगों का भरोसा है और लोगों का भरोसा अगर है तो Supreme Court को भी भरोसा करना पड़ेगा। और इसलिए ये तर्क तो बेवजह है कि अगर सरकार ने कोई नियुक्ति की है तो उसमें कहीं न कहीं निष्पक्षता प्रभावित होगी। हर पैनल में कोर्ट के आदेश से नहीं चलेगा, जजों को इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता, क्योंकि जजों का काम जुडिशियल सिस्टम चलाना है, एडमिनिस्ट्रेशन चलाना नहीं है। इसीलिए न्यायपालिका में जो इतने सारे मुकदमे पेंडिंग पड़े हुए हैं उसमें सरकार बार-बार हस्तक्षेप नहीं कर रही है। साठ हजार से ज्यादा मुकदमे तो सिर्फ केवल Supreme Court में पेंडिंग पड़े हुए हैं जो दस-दस साल से चल रहे हैं, लेकिन फिर भी उस पर फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि Supreme Court में सारे जज के यानी कि पूरा कोरम होने के बावजूद भी अब तक फैसला नहीं होता है, क्योंकि छुट्टियां भी ज्यादा है, क्योंकि यहां पर एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ भी ज्यादा है, रोटेशन बनाना पड़ता है जजों का, बेंच नियुक्त करना पड़ता है। तो कोलेजियम में बैठे हुए जजों की जो ज्यादातर व्यस्तता होती है वो इन मामले में भी हो जाती है। सरकार ने एक एक करके समझाया कि अनूप वर्णवाल का मामला जो था, Anup Barnwal versus Union of India का मामला, वो एक गैप को भरने का तरीका था। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था वो इंट्रीम फैसला था कि जब तक संसद से कोई नियम नहीं बनाए जाते, कानून नहीं बनाए जाते, तब तक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो इस पैनल का हिस्सा रहेंगे। लेकिन हमने एक नियम बनाया और नियुक्ति के पूरी प्रक्रिया का पालन किया। सर्च कमेटी पहले से लगी हुई थी और जो नाम आते हैं उसे लीडर ऑफ अपोजिशन को भी दिया जाता है। अगर वो इससे इत्तेफाक नहीं रखते, इसको स्वीकार नहीं करते, तो ये उनकी दिक्कत है। अगर ऐसा चलता रहा तो किसी भी संवैधानिक पद पर नियुक्ति के लिए हमें सालों इंतजार करना पड़ेगा। हर व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट आ जाएगा और सुप्रीम कोर्ट के पास ही अपॉइंट करने के अधिकार होना चाहिए, ऐसी मांग करेगा। क्योंकि हाल में चुनाव जो हो रहा है उसको लेकर भी टीएमसी के तरफ से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से मांग की गई। डेरेक ओब्रायन ने लिखा कि ये जो चुनाव हो रहा है इसमें निष्पक्षता नहीं है, ईवीएम पर सवाल उठ रहे हैं, इसलिए ये पूरी चुनावी प्रक्रिया जो है हिंदुस्तान की वो सुप्रीम कोर्ट के निरीक्षण में होना चाहिए, सुपरविजन में होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो पूरे दुनिया में भारत के लोकतंत्र का मजाक उड़ जाएगा। ये ऐसी तरीके थे जो सरकार की तरफ से जवाब दिए गए। उसके बाद जस्टिस दीपांकर दत्त और justic sanjeev khanna, इनके पास कोई चारा नहीं था कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति, जो दो chunav aayukt की नियुक्ति की गई है, उनके ऊपर ये सवाल उठाएं, स्टे लगाएं, और इसलिए स्टे नहीं लगाया गया, उनकी नियुक्ति को वैध करार दिया गया और फिर ये फैसला हुआ। भले ही prashant bhushan ने जो तर्क दिए उसके खिलाफ एसजी तुषार मेहता ने उनको जबरदस्त फटकार लगाई कि आप ये जो बोल रहे हैं झूठ फरेब सुप्रीम कोर्ट में परोसते हैं, जैसा कि अडानी के मुद्दे पर भी आप पकड़े गए थे झूठ बोलते हुए कि उसके खिलाफ कोई कार्रवाई सरकार की तरफ से नहीं की गई, और आज भी आप यही बोल रहे हैं कि 14 मार्च को सुनवाई होनी थी, इसके पहले ही सरकार ने नियुक्त कर दिया। अगर ये तरीके होते तो आप ये जब सवाल तो जाकर अरुण गोयल से कीजिए जिसने अचानक से इस्तीफा दे दिया। ये जो पूरी की पूरी कॉन्स्पिरेसी का ये पूरा महकमा चल रहा है, ये सिस्टम को बर्बाद करने का तरीका चल रहा है, ये यहां सुप्रीम कोर्ट में नहीं चलेगा। जिस तरीके से गहमा गहमी हुई, सुनवाई हुई और फिर जज साहब को ये मानने को मजबूर हो गया, क्योंकि सरकार के तरफ से जो जवाब दिए गए थे उसमें ऐसी बातें निष्पक्षता को लेकर की गई थी जिससे सुप्रीम कोर्ट के जज भी टेंशन में आ गए कि अगर अब आर पार सरकार से लड़ाई करेंगे तो फिर उसके बाद आगे कोलेजियम पर फैसला तो होना ही है, जजों की नियुक्ति को लेकर फैसला होना है, एनजेएसी आना है, और इसलिए ये बीच में स्टे लगाने से मना कर दिया गया और फिर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक नया सवाल उठना लाजमी हो गया। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।